गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, आज हम BSc part first year physical रसायन यानी Physical Chemistry के चैप्टर नंबर टू को स्टडी करेंगे। चैप्टर नंबर टू काफ़ी सिंपल है और आपने पहले भी इसके बारे में टेंथ में और ट्वेल्थ में काफ़ी कुछ पढ़ रखा है। चैप्टर नंबर टू है Computer. Computer कई लोग अपने घरों में भी काम में लेते हैं, आपने मार्केट में भी और देखा होगा। Computer आज की इक्कीसवीं सदी में डेली यूज में आने वाली चीज़ है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Computer वाले चैप्टर का सिलेबस क्या है। सिलेबस देखना बच्चों इसलिए ज़रूरी है क्योंकि Computer टॉपिक पे तो पूरी लाइब्रेरी है, हमें पूरी लाइब्रेरी नहीं पढ़नी है, हमें सिर्फ वो पढ़ना है जो कि हमारे सिलेबस में है। तो सिलेबस के अगर मैं आपको की पॉइंट्स बताऊं तो Computer चैप्टर के सिलेबस में है कि Computer का इतिहास क्या है, यानी कि प्रारंभ से लेके अब तक Computer, प्रारंभ में Computer कैसे बना, Computer की शुरुआत कहाँ से हुई और अब Computer की कौन सी स्टेज है। इसमें नेक्स्ट होगा कि Computer की पीढ़ियाँ कौन-कौन सी हैं, Computer प्रणाली के सिद्धांत क्या हैं, Computer का वर्गीकरण कैसे किया जाता है, Computer के आधारभूत घटक कौन से हैं। आपने पहले भी देखे होंगे input unit, output unit, CPU, ये आधारभूत घटक में आएंगे। Computer में कौन-कौन से सॉफ्टवेयर हैं, Computer के ऑपरेटिंग सिस्टम कौन से हैं। फिर हम पढ़ेंगे Computer भाषाओं के बारे में, जिसमें हम मेनली पढ़ेंगे बाइनरी नंबर सिस्टम। देखिए डेसिमल नंबर सिस्टम भी होता है, हेक्साडेसिमल भी होता है, ऑक्टा नंबर सिस्टम भी होता है, लेकिन आपके सिलेबस में सिर्फ बाइनरी नंबर सिस्टम है और बाइनरी नंबर सिस्टम पे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आता है कि सिंपल डिजिट को बाइनरी में कन्वर्ट कीजिए या बाइनरी डिजिट को सिंपल डिजिट में कन्वर्ट कीजिए। इस तरह से क्वेश्चन हमेशा आता ही है जी। तो इसको हम डिटेल में स्टडी करेंगे। अब डिटेल में स्टडी में हम ये देखते हैं कि इसके सिलेबस को अगर हम डिटेल में देखें तो क्या होगा। देखिए Computer के इतिहास की अगर हम बात करें तो सबसे पहले अबेकस एक छोटी सी मशीन थी जो गिनती करने के लिए थी, एक छोटा सा खिलौना टाइप का। अभी हम उसको डिटेल में भी पढ़ेंगे। अबेकस आया, उसके बाद आया Blaise Pascal instrument. Blaise Pascal के बाद जेकार्ड लूम, जेकार्ड लूम के बाद एनालिटिकल इंजन। तो एनालिटिकल इंजन के बाद में फिर Computer की शुरुआत हुई। ऐसे ही अगर हम कहें तो Computer की पीढ़ियाँ, तो प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी, चतुर्थ पीढ़ी, पंचम पीढ़ी, पांच पीढ़ियों तक हम इसको देखते हैं। Computer की प्रणालियाँ क्या हैं, Computer के सिद्धांत क्या हैं। तो Computer के सिद्धांत में तो मेनली हार्डवेयर है, जो कि Computer खुद है, उसके अंदर सॉफ्टवेयर होता है और इंसान उसको यूज करता है। तो हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और जो यूज करता है वो यूजर। Computer की विशेषताएं कौन-कौन सी है, Computer की सीमाएँ क्या हैं, Computer का वर्गीकरण क्या होता है। जैसे Computer के वर्गीकरण में हम देखते हैं personal computer, work station, mini computer, main frame computer, super और Computer. इस तरह से डिफरेंट टाइप के Computer हैं, उनकी की क्षमताओं के आधार पर उनका वर्गीकरण किया गया है। जो छोटा Computer है जिसमें कम क्षमता है वो पहले, और जो बड़ा Computer है जिसकी क्षमताएं ज़्यादा हैं वो बाद में। तो इस प्रकार से Computer की क्षमताओं का वर्गीकरण किया गया है। फिर Computer के आधारभूत घटक कौन-कौन से होते हैं, जैसे हमने टेंथ या ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, इनपुट यूनिट होती है, आउटपुट यूनिट होती है, सीपीयू होता है। सीपीयू के अंदर क्या होता है, एल होता है, A L U arithmetic and logical unit, control unit होते हैं, मेमोरी होती है, है ना। फिर डिफरेंट टाइप के इनपुट यूनिट के के बारे में हम पढ़ेंगे। फिर डिफरेंट टाइप के आउटपुट यूनिट के बारे में हम पढ़ेंगे। सीपीयू क्या होता है वो पढ़ेंगे, मेमोरी क्या होती है, प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, मेमोरी में रैम क्या होता है, रोम क्या होता है, है ना जी। आउटपुट यूनिट में जैसे प्रिंटर है उसके बारे में पढ़ेंगे, मॉनिटर है उसके बारे में मैं पढ़ेंगे, सीडी है, पेन ड्राइव है, फ्लैश ड्राइव है, है ना, स्पीकर हैं, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे कि Computer के अंदर सॉफ्टवेयर कौन-कौन से काम में लिए जाते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम कौन-कौन से होते हैं, है ना, ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में Computer की, की भाषाएं कौन-कौन सी हैं। फिर भाषाओं में <clears throat> mainly एक भाषा है बाइनरी भाषा, Computer की जो भाषा है वो है बाइनरी भाषा। तो बाइनरी भाषा का हम अध्ययन भी करेंगे, बाइनरी भाषा को हम अपनी भाषा में किस तरह परिवर्तन करते हैं या अपनी भाषा के अंकों को हम बाइनरी भाषा में किस तरह से परिवर्तन करते हैं वो भी हम इसमें स्टडी करेंगे। तो <clears throat> इस Computer चैप्टर के जो शॉर्ट एंड स्वीट नोट्स हैं वो मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दिए हैं। वो नोट्स पॉइंट वाइज हैं और वो नोट्स एग्जाम की अकॉर्डिंग हैं, है ना, ताकि एग्जाम में आप किस तरह से शॉर्ट एंड स्वीट नोट्स बना के उनको एग्जाम में बड़ी याद करके और अच्छे से आंसर और लिख सकें। बुक्स मैंने कई देखी है फिजिकल केमिस्ट्री के लिए, BSc part first year physical chemistry के लिए कई बुक्स मैंने देखी हैं। उसमें कुछ बुक बहुत ज़्यादा और डिटेल में, कुछ बुक शॉर्ट स्वीट है, कुछ में इतना दे रखा है कि वो टीचर्स के अकॉर्डिंग तो ठीक है, लेकिन स्टूडेंट इतना सारा जब किसी टॉपिक को पढ़ता है ना तो उसमें कंफ्यूज हो हो जाता है, वो मेन सिलेबस का नहीं पढ़ पाता, बस उस यूनिट में स्टडी में घूमता ही रहता है। तो इसलिए मुझे जो शॉर्ट एंड स्वीट बुक लगी है वो है बीएससी पार्ट फर्स्ट ईयर भौतिक रसायन, जो जिसका पब्लिकेशन है प्रगति एडिशन। इसमें नीचे लिखा हुआ है प्रगति एडिशन, है ना, ए प्रगति एडिशन, जिसके लेखक का नाम है JP Chaudhary, B L S M Nafees, Renuka Jain और चंचल किराड़िया। मैं दोबारा बताता हूँ आपको, JP Chaudhary, B L S M Nafees, Renuka Jain और चंचल कराड़िया। इसके पब्लिशर है Pragati edition, BSc part first year physical chemistry. तो हम Computer वाले चैप्टर की डेफिनेशन से स्टार्ट है करते हैं कि Computer है क्या। Computer आधुनिक जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग बनता जा रहा है। Computer विभिन्न क्षेत्रों में काम भी आ रहा है, जैसे इंजीनियरिंग में, विज्ञान में, वाणिज्य यानी कॉमर्स में, चिकित्सा के क्षेत्र में। तो Computer का जो यूज होता है वो सूचनाओं को इकट्ठा करके, गणना करके और हमें आउटपुट देने के रूप में यूज होता है। रसायन विज्ञान में भी Computer का काफ़ी यूज हो रहा है। जैसे रसायन विज्ञान के जो बहुत सारे उपकरण हैं जिनको आप बाद में देखते हैं, जब आप एमएससी में या आगे एमफिल पीएचडी में जाते हैं तब रसायन विज्ञान में उपकरण काम में ले जाते हैं, उसमें Computer होता है। तो उसमें जैसे एफटीआईआर है, जीसीएमएस है, gas chromatography, A A S है, absorption atomic spectroscopy, XRD है, इन सभी में Computer की हेल्प ली जाती है। और ये सभी जो उपकरण हैं ये रसायन शास्त्र यानी केमिस्ट्री के उपकरण हैं। Computer के द्वारा सैद्धांतिक विश्लेषण करके रासायनिक गणनाओं को करके हमें आउटपुट के रूप में परिणाम दिए जाते हैं। इसीलिए Computer केमिस्ट्री वाले स्टूडेंट को बेसिक जानकारी होनी ही चाहिए कि Computer क्या है, Computer को कैसे ऑपरेट किया जाता है। हम बहुत ज़्यादा नहीं तो एटलीस्ट Computer के बारे में हमें बेसिक जानकारी होनी ही चाहिए।
तो जो मेन टॉपिक है वो है Computer का इतिहास। देखिए, Computer के इतिहास के बारे में जनरली क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन छोटा सा परिभाषा वगैरह पूछ सकते हैं। जैसे अबेकस क्या है, ब्लेज पास्कल क्या है, जेकार्ड लूम क्या है, एनालिटिक इंजन क्या है। तो चार चीज़ें हैं, इन चार चीज़ों की परिभाषा पूछी जा सकती है। जैसे मैं आपको बताऊं Computer के इतिहास में अबेकस क्या है। ये अबेकस आपको सामने एक चित्र दिखाई दे रहा है, छोटा सा, एक छोटा सा ये खिलौना टाइप से है। इस खिलौने में बीच में रोड है, आप इसको ध्यान से देख दे, दे देखिए। सबसे पहले गणना करने के लिए ये मशीन बनाई गई थी। इस मशीन को या खिलौने को हम अबेकस कहते हैं। ये आज से पाँच हज़ार साल पहले इसका उपयोग किया जाता था। इसमें तारों का एक फ्रेम होता है। देखिए बीच में तार है, ये रोड के रूप में जो सीधे खड़े हुए हैं ना, ये तार है। ये ये जो यूं खड़े हुए हैं ना, ये ये क्या है, तार हैं। और इन तारों में गोले लगे हुए हैं। जो तार हैं इसमें पकी हुई मिट्टी या लकड़ी के गोले पिरोए हुए हैं, लगाए हुए हैं। इसका उपयोग जोड़ने में, घटाने में, गुणा करने में और भाग लेने में काम में लिया जाता था। यानी जोड़ भी सकते थे, बाकी भी कर सकते थे, गुणा भी कर सकते थे और भाग भी दे सकते थे। इस उपकरण को बोलते थे अबेकस। इसका डायग्राम भी बिल्कुल सिंपल है। आपको कुछ रोड बनानी है, मतलब तारों का एक फ्रेम, उसके अंदर ये गोले ब-, ब-, बनाने हैं, मिट्टी के या लकड़ी के गोले होते हैं ये, जिनके बीचों बीच से ये तार और गुजरता है। इसको अबेकस कहते हैं। तो अबेकस की परिभाषा भी आप लिख सकते हैं और साथ में ये इसका सिंपल सा जो डायग्राम है वो भी अब बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं ब्लेज पास्कल की, कि ब्लेज पास्कल क्या है। ब्लेज पास्कल एक फ्रांसीसी गणितज्ञ हैं जिन्होंने गणना के लिए एक आविष्कार किया था, एक यंत्र का आविष्कार किया था। उस आविष्कार वाले यंत्र का नाम है एडिंग मशीन। एडिंग मशीन, ये एडिंग मशीन से सिर्फ जोड़ और बाकी कर सकते थे, यानी कि गुणा और भाग नहीं कर सकते थे, जोड़ और बाकी कर सकते थे। इस मशीन में कई दांत युक्त पहिए लगे होते थे, वो पहिए घूमते रहते थे।
पहले पहिए का एक स्थानीय मान होता था, जैसे हम कहते हैं इकाई, दहाई, सैकड़ा, है ना। इन पहिए के दांतों पर जीरो से नौ तक अंक छपे हुए रहते थे। कहाँ तक होते थे? जीरो से नौ। एक पहिया घूमने के बाद दूसरा घूमता था। यह मशीन, जैसे एक पहिया है इकाई वाला, वो घूमता है, वो, वो जीरो पे आता है, एक पे, दो पे, तीन पे, चार पे, पाँच पे, छः पे, सात पे, आठ पे, नौ पे। नौ पे आने के बाद उस पहिए का जो इकाई पे जो पहिया है उस पहिए का चक्र पूरा हो जाता है। तो नौ पे जब वो चक्र पूरा हो जाता है तो जैसे ही वो पहिया दस पे जाता है तो दस तो होता नहीं है, जीरो से लेकर नौ तक होते हैं। तो नौ के बाद जैसे ही वो पहिया दोबारा जीरो पे जाता है तो इकाई के बाद वाला जो पहिया होता था चक्र, इकाई के बाद वाला जो चक्र होता था दहाई वाला, वो एक घूम जाता था। यानी कि आप ये देखिए कि इकाई वाला भी जीरो पे है पहले और दहाई वाला भी जीरो पे है। अब इकाई वाला जीरो से स्टार्ट होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ, नौ के बाद जैसे इकाई वाला दस पे जाना ना चाहेगा तो दस तो है नहीं, जीरो आ जाएगा। तो नौ से पे से इकाई वाला तो चले जाएगा जीरो पे, लेकिन फिर दहाई वाला एक पॉइंट घूम जाएगा। एक पॉइंट घूमेगा नहीं, पहले दहाई वाला था जीरो पे, जीरो से वो आ जाएगा एक पे, ठीक है। उसके बाद फिर से इकाई वाला घूमेगा जीरो से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और नौ के बाद जैसे ही आगे वो बढ़ेगा तो नौ के बाद इकाई वाला दोबारा चले जाएगा जीरो पे, और दहाई वाला फिर पहले जीरो से एक पे आ गया था दहाई वाला, तो अगली बार वो एक से छह चले जाएगा दो पे। ऐसे जब इकाई वाला अपना एक चक्कर पूरा कर लेता है तो दहाई वाला एक पॉइंट घूमता है, और जब दहाई वाला एक चक्कर पूरा कर लेता है तो सैकड़ा वाला एक पॉइंट घूमता है। इस तरह से पहिए लगे हुए थे जिनके द्वारा जोड़ या घटाने वाला काम किया जा सकता था। इसकी पिक्चर मैं आपको नेक्स्ट वीडियो और मैं दिखाऊंगा। इस उपकरण को या इस गणित अंक गणितीय यंत्र का नाम एडिंग मशीन रखा था, जिससे केवल जोड़ या बाकी ही हो सकती थी, और इसमें इकाई दहाई सैकड़ा के पहिए लगे हुए थे जो घूमते थे। इसको सत्रहवीं शताब्दी में फ्रांस के गणितज्ञ ब्लेज पास्कल ने बनाया था। तो ये बच्चों आया आपको और समझ में। इसके अलावा जो Computer के इतिहास है उसमें हम जेकार्ड लूम वाली मशीन को भी स्टडी करेंगे, और जेकार्ड लूम के बाद हम एनालिटिकल इंजन को भी स्टडी करेंगे, है ना। उसके बाद हमारी Computer की भाषाएं आ जाएंगी। इसमें जैसे हम क्वेश्चन की अगर बात करें कि क्वेश्चन किस तरह के आते हैं, तो क्वेश्चन जैसे कई बार वेरी शॉर्ट क्वेश्चन भी आते हैं, जैसे कि हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर में अंतर बताइए। इसमें फुल में फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, जैसे एम आई सी आर की फुल फॉर्म बताइए, ओ एम आर इसकी फुल फॉर्म बताइए, हार्डवेयर के दो उदाहरण दीजिए, सॉफ्टवेयर के दो उदाहरण दीजिए, अबेकस क्या होता है। इस तरह के छोटे-छोटे क्वेश्चन भी इसमें काफ़ी पूछे जाते हैं। बाइनरी अंक क्या होते हैं, ये दो बाइनरी अंक दे दिए, उनका योग क्या होगा, Computer की किन्हीं दो भाषाओं के नाम लिखो, Computer की कमी बताओ या सीमा बताओ और लिमिटेशंस, किन्हीं दो द्वितीयक मेमोरी उपकरणों के नाम लिखो। ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन भी इसमें आते हैं। छोटे क्वेश्चन के अलावा अगर हम थोड़े से बड़े क्वेश्चन की बात करें तो इस तरह से आ जाता है कि मेमोरी क्या होती है, मेमोरी का Computer में क्या उपयोग है, रोम क्या होता है, रैम क्या होता है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को और डिस्क्राइब करो, वर्णन करो, सॉफ्टवेयर कौन कौन से होते हैं, रैम और रोम क्या है, दोनों में क्या अंतर है ये बताओ, है ना। बाइनरी संख्या को सिंपल संख्या में कैसे परिवर्तन करते हैं या सिंपल संख्या को बाइनरी संख्या में कैसे परिवर्तन करते हैं, परिवर्तन करके बताना होता है। कोई संख्या दे देता है, मान लो मान लो वो देते हैं दो सौ छप्पन, तो दो सौ छप्पन को आपको बाइनरी संख्या में बदलना है, या सात सौ छियासी दे दिया, सात सौ छियासी को बाइनरी संख्या में बदलना है, या आपको बाइनरी संख्या दे दी one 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 zero one one और कह दिया कि इसको दशमलव में बदलो, या दिया one zero zero one one zero इसको दशमलव में बदलो। और भी बड़ा क्वेश्चन आ जाएगा तो आएगा ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, इंकजेट प्रिंटर क्या होते हैं, लेजर प्रिंटर क्या होते हैं, इनपुट यूनिट क्या होती है, आउटपुट यूनिट क्या होती है, Computer की सीपीयू क्या होती है, Computer के सीपीयू के कौन कौन से भाग होते हैं। इस तरह से बड़े क्वेश्चन भी आ सकते हैं, है ना। तो ये किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैंने आपको बताया है। अभी ये चैप्टर हमने स्टार्ट किया है, हम इसको आगे लगातार डिटेल में स्टडी डी करेंगे, है ना। और आगे हम देखेंगे कि Computer की हिस्ट्री में और कौन से दो अपरेटस हैं और साथ में Computer की कौन कौन सी पीढ़ियाँ हैं, है ना। और पीढ़ी में जो अभी वर्तमान में Computer काम में लिया जा रहा है, जो हम पीसी काम में ले रहे हैं पर्सनल Computer, वो कौन सी पीढ़ी के अंदर आता है, तो इसको हम स्टडी करेंगे। नोट्स मैंने आपके व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दिए हैं, आप उनको प्रिंट ले लीजिए या नोट डाउन कर लीजिए। नोट डाउन करने में आपको Computer या मोबाइल पे काफ़ी टाइम बैठना होगा, तो आप प्रिंट ले लीजिए और प्रिंट लेके और फिर आपस में जेरोक्स करवा लीजिए, ताकि प्रिंटिंग का चार्ज भी आप लोगों के कमी आएगा, है ना स्टूडेंट। तो have a good day, bye bye. हम नेक्स्ट क्लास में जल्दी ही मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।